इस वीडियो में गाइस आपको दिखाएंगे एक टू लाख रुपीस का PC build. दो लाख रुपए में हम लोगों ने इस पीसी को यहां पर बिल्ड करा है। बाकी बात करें हर एक कंपोनेंट के बारे में तो वीडियो एंड तक देखते रहना। शुरुआत करते गए एंड सबसे पहले बात करते हैं कि इस पीसी को ऑर्डर करा है मोहसिन जी ने, जो कि रहने वाले हैं कर्नाटका के, एंड दो लाख रुपए का ये PC build है। बात करेंगे सभी कंपोनेंट्स के बारे में, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि आपको भी अगर कोई ऐसी कमाल का पीसी बाय करना हो तो स्क्रीन पर आपको जो हमारा नंबर देखने को मिल जाएगा seven zero double one eight zero five double zero one. इस नंबर के ऊपर आप लोग जो है कॉल फिर Whatsapp कर सकते हो सुबह के दस बजे से लेकर के शाम के छह बजे तक, From मंडे टू सैटरडे। बाकी हमारी वेबसाइट है, वहां से भी आप लोग जो है डायरेक्टली ऑर्डर प्लेस वहां से भी कर सकते हो। और बाकी वहां पर जो है आपको प्रीबिल्ड पीसी, कस्टम पीसी दोनों ऑप्शन मिलता है। अपने बजट के हिसाब से तो प्रीबिल्ड पीसी सिलेक्ट कर सकते हो, या फिर अपने हिसाब से जो है कस्टम कॉन्फ़िगरेटर मिल जाता है, अपने हिसाब से पार्ट्स को सिलेक्ट करके डायरेक्टली वहां से भी कर सकते हो। ठीक है, बाकी अब बात करते हैं गाइस दो लाख रुपए में हम लोगों ने यहाँ पर किन किन कंपोनेंट्स का यूज करा है। तो शुरुआत करते गए सबसे पहले यहाँ पर हमारे Processor से। Processor यहाँ पर इस करा गया intel की तरफ से उनका core i seven twelve seven hundred K processor. And मैं आपको बता देता हूं कि एक जबरदस्त सीपीयू और intel की तरफ से उनकी लेटेस्ट ट्वेल्व जन के अंदर आता है, बारह कोर की ताकत के साथ में यहाँ पर आता है। स्पेशली अगर आपका एक प्रोडक्टिव वर्कलोड है तो उसके अंदर तो आपको जो है एक जबरदस्त लेवल की परफॉर्मेंस ये Processor यहां पर जो है डिलीवर करा देता है। और आपका अगर प्रोडक्टिव वर्कलोड है तो आप डेफिनेटली इस Processor को यहां पर कंसिडर कर सकते हो। और ये के वाला वर्जन है, यानी कि i7 में सबसे महंगा वाला वर्जन है उसका, तो यानी कि आप जो है इस Processor को ओवरक्लॉक भी कर सकते हो, जिसके लिए हमें Z series का Motherboard यहां पर चाहिए होता है। तो Motherboard भी यहां पर जो है काफी जबरदस्त यूज करा गया i7 के हिसाब से, जो कि है उनका Mag Z six ninety Tomahawk WiFi D D R four motherboard. जबरदस्त Motherboard है यहां पर एमएसआई की तरफ से उनकी टॉमहॉक लाइनअप के अंदर आता है। वाईफाई ब्लूटूथ की फंक्शनैलिटी जो हमें यहां पर देखने को मिल जाती है, साथ ही साथ में D D R four RAM को जो है यहां पर सपोर्ट करता है। बाकी आपको बताते हैं कि i7-12700K के साथ में कोई भी स्टॉक कूलर वगैरह देखने को नहीं मिलता है, अलग से एक आफ्टर मार्केट एयर कूलर या फिर लिक्विड कूलर लगाना होता है। तो यहां पर जो हम लोगों ने लिक्विड कूलर यूज करा है काफी जबरदस्त है, जो कि आ जाता है यहां पर डीपकूल की तरफ से उनका इन्फिनिटी सीरीज के अंदर उनका एल एस सेवन ट्वेंटी जबरदस्त तैयारी है। और मैं आपको बताता हूं i7-12700K processor को इजीली यहां पर हैंडल कर लेता है। टेम्परेचर्स हमारे जो यहां पर काफी बढ़िया रहते हैं और ओवरऑल क्वालिटी भी जो है प्रोडक्ट की काफी बढ़िया है। ये उनकी लेटेस्ट मतलब एल एस वाली जो सीरीज है उन्होंने लेटेस्ट जो है यहाँ पर डीप कूलर निकाली है मार्केट में एंड काफी बढ़िया भी लगते हैं यहाँ पर देखने में। बात करते हैं गाइस यहाँ पर हमारी RAM के बारे में। RAM जो है इस पीसी के अंदर वो भी यार काफी जबरदस्त यहाँ पर यूज करी गई है। टोटल जो है चार स्टिक्स का यहाँ पर यूज करा गया, मैं आपको दिखा देता हूं, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, टोटल चार चार RAM स्टिक्स का जो यहां पर यूज करा गया, जो कि है कॉर्सेर की वेंजेंस एंड ये उनकी R G R S वाली मेमोरी है, आठ आठ जीबी की टोटल चार स्टिक्स जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है एंड काफी जबरदस्त लगती है यार। मतलब जब चारों RAM स्लॉट जो है यहाँ पर भर जाते हैं तो जो लुक यहाँ पर निकल करके आता है वो यार काफी जबरदस्त लगता है। अभी तो फिलहाल इसकी जो आरजीबी है वो कुछ रेडिश काइंड ऑफ में यहाँ पर सेट हो रखी है। इनका आईक्यू करके सॉफ्टवेयर आता है, उसके थ्रू जो है आप इसकी आरजीबी को यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हो। और टोटल जो है थर्टी टू जीबी RAM का इस PC build के अंदर जो यहाँ पर यूज करा गया है। बता देते हैं गाइस अब यहाँ पर Graphics Card के बारे में, जिसको लेकर के काफी लोग शो थोड़े से नाराज हो सकते हैं। मैं आपको पहले बता देता हूं, इस पीसी में काफी सारी चीजें जो हैं मतलब बाकी सामान जो है काफी महंगे लगे हैं, तो इसलिए जो यहाँ पर Graphics Card आया है वो है एमएसआई की तरफ से उनका RTX 3070 Ventus 3X plus OC edition का जो यहाँ पर यूज करा गया है। एंड गाइस मैं आपको पहले ही बता देता हूं, इस बजट में बड़े आराम से एक 3080 का भी पीसी बन जाएगा। बट बात यह है कि इसमें जो है और भी दूसरी चीजों पर जो है काफी ज्यादा यहाँ पर पैसा खर्चा किया गया है। अभी SSD बताऊं, SSD भाई साहब बहुत महंगी लगी है इसके अंदर। और जैसे कि i7 में भी इनका बिल्कुल जो के सीरीज वाला सबसे महंगा सीपीयू आता है वो उसमें लगा है, जेड सीरीज का Motherboard है, बत्तीस जीबी RAM, वो भी कॉर्सर की वेंजेंस आरजीबी आरएस। और अभी Power Supply भी आपको बताएंगे, Power Supply भी जो है इसमें बहुत महंगी वाली लगी है। तो इस वजह से ये सारी जो चीजें हैं इन्होंने कॉस्टिंग को इतना बढ़ा दिया कि Graphics Card जो यहाँ पर 3070 आया है, जो कि है एमएसआई की तरफ से उनका Ventus 3X plus OC edition. 3070 भी काफी बढ़िया Graphics Card है। आपको जो है 4K में अगर आपको gaming करनी हो तो ये Graphics Card आपको करा सकता है। ये तो नहीं कहूंगा कि सारे गेम 4K में चल जाएंगे, बट हाँ बहुत सारे गेम्स है जो कि आप 4K में 3070 के साथ में भी खेल सकते हो। बाकी अगर आप 2K resolution पर gaming करते हो तो वहां पर तो आपको एक बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस ये Graphics Card यहां पर आपको डिलीवर करा देता है। बात करते गए अब यहां पर हमारी स्टोरेज के बारे में, जैसे कि मैं आपको बता रहा था स्टोरेज इसमें जो है काफी महंगी यहां पर जो यूज करी गई है। तो इसमें टोटल जो है दो तो NVMe SSD use करी है, जो कि है सैमसंग की 980 प्रो, एक नहीं दो दो SSD जो कि वन टीबी वाली है, यानी कि वन टीबी की दो है तो टू टीबी जो है इसमें जो है टोटल यहां पर हो जाती है सैमसंग की 980 प्रो, दो NVMe हो गई। बाकी इसके अलावा अलग से एक इसमें वन टीबी की Hard Drive का भी यूज करा गया इस PC build में। बताते हैं गाइस अब यहां पर हमारी Power Supply के बारे में, जो कि I know बहुत ही ओवरकिल है, I don't know customer demand पे क्यों लगी है ये, बट जो भी है कस्टमर डिमांड पे लगी है, जो कि है कूलर मास्टर की 1050 वॉट की जो है power supply master watt elite series के अंदर 80 प्लस गोल्ड सर्टिफिकेशन के साथ में यहां पर आ जाती है। क्वालिटी वाइज काफी जबरदस्त Power Supply है। एंड 1000 वॉट जो है यह लगती है भाई 3090 Ti पे, लेकिन ये 3070 पे क्यों लग रही है मुझे भी नहीं पता। देखो आने वाली जो rtx की 4000 सीरीज होगी वो काफी जो है पावर हंग्री होने वाली है। सो मे भी हो सकता है कस्टमर ने उस चीज को ध्यान में रख के कि वो फ्यूचर में जो अपने Graphics Card को अपग्रेड करेंगे तो मे भी हो सकता है इसलिए 1000 वॉट की ली होगी। बाकी आपको जरूरत नहीं है, अगर आप एक 3070 यहां पर लेते हो तो 750 वॉट की ले लो, power supply much much more than enough जो है वो रहेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी।
और ये बड़ी महँगी भी आती है यार, साढ़े सात सौ वॉट के मुकाबले ऑलमोस्ट जो है दुगनी महँगी होती है, इतने में दो साढ़े सात सौ वॉट की Power Supply आ जाती है। बात करें यहाँ पर हमारी Cabinet के बारे में बात करते हैं तो Cabinet जो है यहाँ पर यूज करेगी कूलर मास्टर की तरफ से उनकी T D five hundred mesh cabinet. इसमें जो है आपको तीन फ्रंट में जो है प्री इंस्टॉल्ड ARGB फैंस देखने को मिल जाते हैं, जो कि Motherboard से आप लोग जो है यहाँ पर सिंक कर सकते हो। रियर में फैन देखने को नहीं मिलता है, तो इसलिए यहाँ पर जो है अलग से एक सिल्वर स्टोन का एयर ब्लेजर 120R फैन जो है इसके अंदर ऐड किया गया है। और टॉप पर 360 mm का हमारा यहाँ पर रेडिएटर आ गया है। लुक जो है ओवरऑल पूरे पीसी का काफी जबरदस्त निकल करके आ जाता है। आपको कैसा लग रहा है नीचे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी गाइज यही था पूरा एक दो लाख रुपए का pc build. आपको बताया था वैसे एग्जैक्ट दो लाख नहीं था, इसकी जो कॉस्टिंग थी वो थी दो लाख तीन हजार रुपए के आसपास में, ठीक है। सो गाइज यही था पूरा pc build. और आपको भी ऐसी कमाल का पीसी बाय करना हो तो स्क्रीन पर आपको जो है हमारा नंबर देखने को मिल जाएगा seven zero double one eight zero five double zero one. इस नंबर के ऊपर आप लोग जो कॉल फिर Whatsapp कर सकते हो सुबह के दस बजे से लेकर के शाम के छह बजे तक फ्रॉम मंडे टू सैटरडे। बाकी वेबसाइट का लिंक और सारी चीजें आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। मिलेंगे ऐसे एक और नए वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के pc build के साथ में। तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।